ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको श्रावण मास का महा उपाय बताने वाला हूँ। अगर ये उपाय आपने कर लिया तो आपकी पुत्र की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। साथ ही धन प्राप्ति के लिए और घर में सुख समृद्धि के लिए, अटल सौभाग्य प्राप्ति के लिए बहुत सारे उपाय इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूँ। देखो, श्रावण मास का महीना इस बार डबल महीने पड़ रहे हैं, उनसठ दिन का रहने वाला है। काफ़ी सालों के बाद में ऐसा योग बना है, क्योंकि इस बार अधिक मास, जो मल मास का महीना होता है, पुरुषोत्तम मास जैसे कहते हैं, वो श्रावण मास में आ रहा है। तो इसलिए श्रावण मास 4 जुलाई से प्रारंभ होगा, 31 अगस्त तक चलेगा। इस बार चार की जगह पर आठ सावन के सोमवार पड़ेंगे, तो सभी सोमवार को आपको ये उपाय करना है और प्रतिदिन आपको नियम बना लेने, जो नियम मैं आपको बताने वाला हूँ, जो भी आपके मन में कामना है, प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। सबसे पहला ध्यान रखना है कि सावन मास में प्रतिदिन भगवान के सामने हाथ जोड़ के अपनी प्रार्थना जरूर बोलनी है। जो भी आपके मन में कामना है, धन की है, संतान की है, पुत्र की है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, घर में सुख शांति नहीं है, आपको जरूर भगवान से प्रार्थना करनी है। दूसरा, प्रतिदिन पीपल वृक्ष पर पितरों के नाम से जल जरूर चढ़ाना है, ये बहुत ही जरूरी है। इससे पितृदोष दूर हो जाता है, कुंडली में कोई दोष है वो दूर हो जाते हैं, ग्रहण की स्थिति मजबूत होती है, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। सावन मास में कुछ बातों का ध्यान रखना है आपको, और प्रतिदिन एक फल आपको खा लेना है चढ़ा करके पुत्र की इच्छा के लिए। सावन मास में अगर कोई भी उपाय किए जाएं तो वह फलित होते हैं और भगवान शिव कृपा बरसाते हैं, क्योंकि भगवान शिव को समर्पित है सावन मास का महीना। और इधर आ गया बीच में पुरुषोत्तम मास का महीना, तो भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों के महीने दिन आ गए, तो भगवान शिव प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। सबसे पहला ध्यान रखना है कि घर में कोई भी तामसिक चीज़ नहीं बननी है। दो महीने आपको ध्यान रखना है, कोई भी तामसिक चीज़ घर के अंदर नहीं बननी चाहिए। कोई कितना भी खाने वाला हो उससे बोलो भाई बाहर जाके खाए, और बाहर जाके खा के घर में आए तो उसे गंगा जल पिला दो। और वैसे तो दो महीने के लिए बंद ही कर दो, अगर कर सके तो बहुत अच्छी बात है। घर में लहसुन प्याज तक का प्रयोग मत करो। विशेष पवित्र महीना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। महिलाओं को विशेष रूप से ध्यान रखना है कि किसी की दूसरे के घर की चीजें लेकर के पूजा में प्रयोग नहीं करनी है। माता पार्वती को प्रत्येक सोमवार को सुहाग की चीजें अर्पण करनी है, क्योंकि माता पार्वती को इसी महीने में सावन मास में ही भगवान शिव ने वरदान दिया था, अखंड सौभाग्य प्राप्ति, और साथ ही पत्नी रूप में स्वीकार किया था भगवान शिव ने माता पार्वती को। माता पार्वती ने कठोर तप किया था और भगवान शिव से वरदान मांगा था कि वो उनको स्वीकार करें पत्नी रूप में। भगवान शिव के यह वरदान पाकर के माता पार्वती प्रसन्न हुई और माता पार्वती को भगवान शिव ने यह भी वरदान दिया था कि सावन मास में जो महिलाएँ अखंड सौभाग्य प्राप्ति के लिए, पुत्र संतान धन प्राप्ति के लिए माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा करेंगी, उनकी वो प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। यानी उनकी और पार्वती जी की जो पूजा करेंगी महिलाएँ, स्त्री पुरुष पूजा करेंगे, उनकी मनोकामना पूरी होगी। तो दोस्तों, अगर आपके मन में पुत्र की कामना है, महिलाओं को पुत्र की कामना है, जिन दंपतियों को पुत्र प्राप्त नहीं हो पा रही है, तो सबसे सरल है कि पहले माता पार्वती को प्रसन्न कर लो, भगवान स्वयं अपने आप प्रसन्न हो जाएँगे। अब आपको नियम बता रहा हूं कौन कौन से नियम प्रतिदिन साधने हैं। सबसे पहला, एक तांबे का लोटा आप बना लें और तांबे के लोटे में आपको दो बूंद गंगाजल डालना है। उस तांबे के लोटे में पांच चावल के दाने आपको डालने हैं और एक बेलपत्र डाल लेना है। थोड़ा सा शहद ला के रख लें, दो बूंद शहद डाल दें। अब इसी जल से प्रतिदिन भगवान का आपको अभिषेक करना है। अभिषेक करने के बाद में दो बेलपत्र लेने हैं, अगर प्रतिदिन मिल जाते हैं तो, और एक पीली कौड़ी, एक पीली कौड़ी प्रतिदिन आपको शिवलिंग पर चढ़ानी है। पीली कौड़ी धन प्राप्ति के लिए, पुत्र प्राप्ति के लिए पीली कौड़ी चढ़ा करके प्रतिदिन आप चढ़ाएं, इक्कीस दिन लगातार शिवलिंग पर चढ़ाएं और फिर इस कौड़ी को संभाल के रखें। अगर महिलाएं कमर में बांध लेती हैं तो उनको पुत्र प्राप्ति हो जाती है और जो व्यक्ति व्यापार स्थल पर इसे रख लेता है उसे भरपूर धन की प्राप्ति होती है। साथ ही प्रतिदिन भगवान शिव को एक लौंग चढ़ानी है आपको, अपनी इच्छा बोल करके। एक बेलपत्र ले लें, उस पर चावल के दाने रख लें जो लोटे में डाले थे, और उस पर एक लौंग रख दें या दो लौंग रख दें और प्रतिदिन भगवान को समर्पित कर देनी है। अगर धतूरे का फल मिल जाता है पुत्र प्राप्ति के लिए, धतूरे का फल चावल के साथ में भगवान को समर्पित कर दें। धतूरे का फल मिल जाता है तो जैसे आपका व्यापार है, व्यापार पर स्थल पर ग्राहक नहीं आते, नेगेटिव ज़्यादा हो चुकी है या घर के अंदर हो चुकी है, तो एक धतूरा ले लें और उस पर सात बार मूली लपेट लें और जब सावन का सोमवार आए उस धतूरे को शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए, चंदन लगा के एक रुपये का सिक्का लगा दीजिए और साथ ही बेलपत्र लगा दीजिए, बेलपत्र पर शहद लगा के शिवलिंग पर चढ़ा दें। अब आपको क्या करना है कि वो धतूरे का फल उठा के ले आना है और उसे व्यापार स्थल पर रख दीजिए, घर की नकारात्मकता खत्म हो जाएगी। साथ ही पुत्र प्राप्ति के लिए प्रतिदिन धतूरे अगर चढ़ाते हैं, धतूरा ना मिले तो आप ये नियम जरूर निभाइए कि लोटे में जो जल भरा है अपने जल ले लें और उसमें चावल डालें और उसमें थोड़ा सा शहद डालें, इससे भगवान का अभिषेक करें। बेलपत्र पर शहद और गाय का घी लगा के भगवान को समर्पित करें और धतूरे का फल समर्पित करें। प्रत्येक सोमवार को धतूरे का फल चढ़ाएं और गेहूं के दाने भगवान शिव को समर्पित करें। खीर का प्रसाद भगवान को समर्पित करें।
इससे भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। महिलाएं माता पार्वती को सोमवार के दिन और मंगलवार के दिन मंगला गौरी व्रत रखा जाता है। माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करें और श्रृंगार में थे सिंदूर ले आए, चूड़ी ले आए, उनका आप प्रयोग करें। इससे अखंड सौभाग्य प्राप्ति का वरदान मिलता है। साथ ही प्रतिदिन शाम के समय भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक आपको जलाना है। चौमुखी दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए भगवान शिव के सामने और माता पार्वती के सामने शाम के समय। वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। प्रतिदिन 11 गेहूं के दाने शिवलिंग पर चढ़ाना प्रारंभ कर दीजिए पुत्र की इच्छा बोल करके। साथ ही महिलाओं को शिवलिंग पर चढ़े हुए चावल खाने चाहिए। सावन मास में शिवलिंग पर चढ़ा हुआ चावल खाने से पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। और जो महिलाएं प्रतिदिन 5 दिन सुबह के समय सोमवार से शुरू करके 9 शिवलिंगी के बीज और 9 चावल के दाने शिवलिंग पर चढ़ा के अगर उसे खा लेती हैं तो पुत्र की मनोकामना पूरी हो जाती है। साथ ही शिवलिंग पर आपको एक चीज या शिव जी की फोटो के सामने एक फल प्रतिदिन चढ़ा के आपको जरूर खाना है। कर्ज बढ़ रहा है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, शरीर में कोई परेशानी है, तो आप शिवलिंग पर समीपत्र और गुड़ जो होता है, गुड़ की 7 डली या एक डली प्रतिदिन शिवलिंग पर चढ़ाइए। सावन के जितने सोमवार आए उनको तो पूजा होती होती है स्पेशल, लेकिन आपको ये सामान भी चढ़ाना है। अब सावन मास में कौन कौन सी चीज़ें आपको चढ़ानी है? प्रतिदिन एक केला भगवान को चढ़ा के वो खानी है आपको, ये फल आपको जरूर खाना है पुत्र प्राप्ति के लिए, इससे पुत्र की इच्छा पूरी होती है। बेलपत्र, धतूरा और आग के पत्ते या पुष्प, भांग की पत्तियां, भांग का प्रसाद और चावल, शहद, ये चीज़ें 5-7 चीज़ें शिवलिंग पर चढ़ाते हैं तो मनोकामना पूरी हो जाती है। प्रत्येक सोमवार को गाय के दूध से भगवान शिव जी का अभिषेक करें, साथ ही ये चीज़ें चढ़ाएं, पुष्प भगवान को अर्पण करें, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, श्रावण मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। और इस बार तो सावन मास बहुत ही अच्छे योग में पड़ रहा है और सावन के 2 महीने मिल रहे हैं आपको पूजा करने के लिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। प्रतिदिन इस प्रकार से आप उपाय करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। साथ ही रुद्राक्ष की माला, त्रिशूल, डमरू, भस्मी और साथ ही गंगा जल, ये चीज़ें पहले से ही ला करके रख लें। शिवलिंग पर चढ़ा करके रुद्राक्ष की माला, कमलगट्टा, गोमती चक्र, पीली कौड़ी, ये ला करके चढ़ा करके ला करके घर में जरूर रखें। इससे घर में कभी कोई कष्ट नहीं आता है और घर में रहने वालों की हर मनोकामना पूरी होती है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। तो सावन मास में ये उपाय आपको जरूर करने हैं।